हेलो दोस्तों, मैं jitendra tyagi और आज हम चर्चा करने वाले हैं वैदिक पीरियड की, वैदिक काल का के बारे में थोड़ा डिस्कशन करने वाले हैं। कुछ फैक्चुअल चीज़ें मैंने आपको एक और वीडियो के माध्यम से पहले ही भेज चुका हूं। आज हमें डिस्कशन करना है इस सभ्यता के ऊपर। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं वैदिक सभ्यता की, वैदिक काल की। इस वैदिक काल को जो काल माना जाता है वो पंद्रह सौ ईसा पूर्व से छह सौ ईसा पूर्व के मध्य का माना जाता है। इसको दो भागों में बांट के देखा जा सकता है, ऋग्वैदिक काल जो पंद्रह सौ से लेकर एक हज़ार बीसी तक और उत्तर वैदिक काल जिसको एक हज़ार से लेकर छह सौ बिफोर क्राइस्ट तक। ऋग्वैदिक काल यानी कि जब वेदों की महत्ता रही होगी और जब वेदों की महत्ता कम हुई होगी उसको हम उत्तर वैदिक काल कहते हैं, जहां दूसरी विचारधाराएं हिंदुस्तान में पनपी होंगी। जब हम आर्यों की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में सबसे पहले सिंधु घाटी सभ्यता आती है, क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता जो कि तेईस सौ पचास से लेकर सत्रह सौ ईसा पूर्व तक अस्तित्व में थी और उसके पतन के बाद आर्यों का आगमन हुआ। मैक्स मूलर कहते हैं कि आर्य मध्य एशिया से भारत आए थे और मध्य एशिया से भारत तक आने या सिंधु घाटी सभ्यता रहने वाले लोगों तक पहुंचने का कुछ कारण रहे होंगे। उनमें से प्रमुख कारण रहा होगा उनका जीवन यापन। मुख्यतः वो पशुधन की लूट में भारत आए होंगे, क्योंकि उनका मुख्य काम पशुपालन ही था। पानी की तलाश में आए होंगे और साथ ही साथ वो युद्ध प्रिय थे, तो युद्ध के माध्यम से पशुधनों की वो लूट करते होंगे। इस माध्यम से वो उन्होंने भारत में प्रवेश किया होगा। और सिंधु घाटी सभ्यता का पतन का एक कारण ये भी हो सकता है आर्यों का आक्रमण। आर्यों के बारे में जानकारी का स्रोत, सबसे विश्वसनीय स्रोत वेद कहलाते हैं। वेद चार भागों में विभाजित है, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। इनके जो सप्त सैंधव प्रदेश की जो परिकल्पना है, जहां पर आर्य निवास करते हैं, वो सात नदियों के किनारे बसा हुआ था। सरस्वती, व्यास, रावी, सतलज, सिंधु, चिनाब, झेलम। आर्य जब अफगानिस्तान तक सीमित थे तब अपने आप को ब्रह्मवर्त कहते थे वो, लेकिन धीरे धीरे वो गंगा जमुना के इलाकों तक आए, गंगा जमुना के मैदानों तक आए, और जब वो गंगा जमुना के मैदानों तक आए तब अपने आप को वो आर्यव्रत कहने लगे। साक्ष्यों से पता ही चलता है जब गंगा और जमुना के मैदानों की सफाई की जा रही तो बड़े पैमाने पर लोहे का प्रयोग किया गया होगा।
पैदावार उत्पादन अतिरिक्त हुआ होगा और बहुत ज्यादा श्रम की आवश्यकता हुई होगी। और उस दौर में एक नए वर्ग का उदय हुआ था, शूद्र वर्ग। ये लगभग आठवीं ईसा पूर्व की बात, आठवीं ईसा पूर्व की कहानी। तो शूद्र वर्ग का अस्तित्व लगभग आर्य सभ्यता के तहत ही माना जाता है। आर्य लोग आर्य भाषा का इस्तेमाल करते थे, जो बाद की संस्कृत कहलाई, इसलिए वो आर्य कहलाते थे। इसके बाद हम इनकी चर्चा करते हैं विस्तारित वेदों के बारे में। बहुत सारे फैक्ट मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया और इस वीडियो में अपन भी अपन विस्तार से चर्चा करते हैं। पहले हम आर्य सभ्यता के लोगों के जीवन से जुड़े हुए पहलुओं पर चर्चा करते हैं, है ना। तो इसके बाद हम चल, चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पर। तो बच्चों, हम वैदिक काल के राजनीतिक स्थिति की बात करें, अगर चर्चा करें तो हमें ये पता चलता है कि चूंकि वैदिक लोग कबीलाई थे, कबीले में रहते थे और इनका मुख्य कार्य युद्ध करना होता था, तो इनकी जो प्रशासनिक संरचना है वो युद्ध के इर्द गिर्द ही घूमती थी। यानी कि इनका जो कप्तान होता होगा या कबीले का जो सरदार होता होगा, जो सरदार धीरे धीरे आगे चलकर जिसको राजा कहा जाने लगा, वो सरदार युद्ध कौशल के आधार पर ही चुना जाता होगा। वैदिक काल में राजा पहले कबीले का प्रमुख होता था। धीरे धीरे जैसे ही क्षेत्र बढ़ता गया तो फिर वो चुन के आने लगा। इसका मतलब ऋग्वैदिक काल में किसी भी तरह से वंशानुगत राजा बनने की कोई प्रमाण उपलब्ध नहीं है। इसके अलावा अगर हम और इनकी प्रशासनिक व्यवस्था की बात करें तो राजा को सलाह देने के लिए दो समितियां होती थी। यानी कि उस दौर में राजा जो बनेगा वो ये दोनों समितियां निर्धारित करती थी, जिन समिति जिनको एक को सभा कहते हैं, दूसरे को समिति कहते हैं। सभा में लगभग उस दौर के, उस क्षेत्र के, उनके कबीले के सभी वयस्क लोग होते थे, कुलीन लोग होते थे या वृद्धजन होते थे, जो राजकार्यों में इनको सलाह देते थे। दूसरी जो समिति होते थे उनमें भी जो जनसाधारण के लोग होते थे जो राजा को सलाह देते थे विभिन्न कामों के लिए। इसके बाद अगर हम इनकी बात करेंगे राजनीतिक इकाइयां, राजनीतिक इकाइयों में जाने से पहले विदर्भ नाम की एक और संस्था थी जो सबसे पुरानी संस्था थी, जो जनजाति मामलों में अपने नियम बनाती थी। इनमें महिला और पुरुष दोनों उपस्थित होते थे विदर्भ में। तो जैसे ही हम इनके राजनीतिक इकाइयों में आते हैं तो सबसे छोटी राजनीतिक इकाई कुल कहलाती थी, जिसका मुखिया कुलप कहलाता था। फिर उसके बाद ग्राम यानी उसका मुखिया ग्रामीणी होता था। उसके बाद विश, विशपति, फिर जन, फिर राष्ट्र जिसका प्रमुख राजा होता था। कुल, ग्राम, विश, जन, राष्ट्र, ये ऋग्वैदिक काल में उपलब्ध प्रशासनिक इकाइयां थी। धीरे धीरे जैसे ही उत्तर वैदिक काल तक हम पहुंचे, यानी कि ऋग्वैदिक काल का अंत हुआ, तब थोड़ा आर्थिक और सामाजिक तौर पर समाज आगे बढ़ना शुरू किया, तब उस दौर में राजा की शक्तियां ज्यादा हुई। राजा की शक्तियां ज्यादा हुई तो और लोगों का स्थायी जगह पर रहना भी शुरू हुआ। क्योंकि ऋग्वैदिक काल में लोग एक जगह, हर एक जगह पर रुकते नहीं थे, यानी कि वो स्थायी निवास नहीं कहलाता था। लेकिन उत्तर वैदिक काल आते आते लोग स्थायी रूप से निवास करने लगे थे, तो राजा ने अनिवार्य तौर पर कर लगा दिया था और राजा द्वारा लगाए जाने वाले कर के कारण इनको प्रशासनिक और लोगों की आवश्यकता पड़ी कि कुछ और प्रशासनिक तौर पर लोग होने चाहिए, इसलिए सभा और समिति की जगह, इन समितियों की जगह कुल ग्यारह सदस्यीय एक परिषद की स्थापना की गई, जिसको रत्निन नाम दिया गया। रत्निन एक ग्यारह सदस्यीय परिषद थी जो राजा को सलाह देती थी। इसके अलावा जब हम बात करते हैं इनके भूस्वामित्व की, तो ऋग्वैदिक काल में तो लोग एक जगह ज्यादा देर रहते नहीं थे, यानी कि उस दौर में खाना बदोशी खत्म हो रही थी, यानी फिर भी लोग एक जगह पर ज्यादा नहीं रुकते थे। तो उस दौर में तो भूस्वामित्व जैसी कोई बात नहीं थी कि लोगों ने जगह खरीदी हो या जमीन खरीदी हो। लेकिन उत्तर वैदिक काल आते आते, जैसे मैंने कहा अभी आपको थोड़ी देर पहले कि राजा ने अनिवार्य टैक्स कर वसूलना शुरू कर दिया था। जो जो भी उत्पादक हो रहा होगा, जो भी उत्पाद हो रहा होगा, उसका एक बटे छह हिस्सा वो कर के रूप में लेता था। तो ऋग्वैदिक काल में तो ऐसा कुछ विशेष चीज दिखी नहीं, लेकिन उत्तर वैदिक काल में आते आते चीजें थोड़ी बदली। इसी तरह से जैसे हम बात करते हैं कि भाई सेना की, सेना ऋग्वैदिक काल में तो ऐसा कुछ था नहीं कि भाई विशेष तौर पे सेना होती होगी। कबीले हैं, कबीलों में जो योद्धा होते होंगे वो कबीले के सरदार के हिसाब से लड़ाई लड़ते होंगे, लेकिन विशेष रूप से कोई सेना नहीं होती थी। लेकिन उत्तर वैदिक काल में आते आते सेना का निर्धारण भी करने किया जाने लगा और सेना बिल्कुल राजा के निर्देश पर काम करती थी। धीरे धीरे सेना के लिए सेना नायक का पद भी सृजित किया गया, जिसको सेनानी कहा जाने लगा। इसके बाद अगर हम इनकी न्याय व्यवस्था की बात करें तो ये पूरी धर्म आधारित न्याय व्यवस्था थी। राजा का निर्णय बिल्कुल अंतिम होता था और सर्वमान्य होता था। और अगर हम अपराधों की बात करें तो चोरी या धोखा देना, इस तरह के अपराध होते थे। चोरी चकारी ज्यादा कोई मर्डर जैसे अपराध नहीं होते थे, इसलिए सजा भी जुर्माना लगाना जुर्माना लगा दिया जाता था, या किसी को कुछ गाय देने के लिए बोला जाता था, गाय के तौर पर जुर्माना लगा दिया जाता था। तो इस तरीके से कोई कड़ी सजा के प्रावधान नहीं थे और मृत्युदंड उस समय ऐसा कुछ नहीं दिया जाता था। तो एक तरह से दंड के तौर पर वो जुर्माना लगा सकते थे। इसके अलावा उस दौर में वो गाय उनसे ले सकते थे जुर्माने के तौर पर। दास बनाया जाना, ये तीन दंड होते थे, क्योंकि उस समय अपराध भी कुछ चोरी या किसी को धोखा देना या पशु चुराना, यही अपराध कहलाते थे। तो ये इनकी राजनीतिक व्यवस्था है जो भी धीरे धीरे उत्तर वैदिक काल तक आते आते, जब गंगा के मैदानों की सफाई होगी, जब खेती बाड़ी पैदावार ज्यादा हुई होगी, जब लोगों ने स्थायी तौर पर एक जगह रहना शुरू किया होगा, तब असली अच्छी तरीके से एक प्रशासनिक बदलाव देखने को मिले उत्तर वैदिक काल में आते आते। तो हम जो इनकी अगली चर्चा करेंगे, जो हमने अभी राजनीतिक स्थिति की चर्चा की, अब हम इनकी धार्मिक स्थिति की चर्चा करेंगे।
और एक सामाजिक स्थिति की। तीनों स्थितियां मैंने यहाँ लिखी है, राजनीतिक स्थिति, सामाजिक स्थिति और आर्थिक स्थिति। तो तो इसके बाद हम चर्चा करेंगे इनकी सामाजिक स्थिति की। तो बच्चों अगर हम राजनीतिक स्थिति की सॉरी सामाजिक स्थिति की बात करें, वैदिक काल की जो हम चर्चा कर रहे हैं, तो सामाजिक स्थिति में प्राय ये देखा जाता है कि जैसे परिवार होता था वही उनकी, जैसे परिवार की प्रणाली होती थी वही उनकी प्रणाली होती थी। विशेष तौर पर कोई उनमें आपस में कोई भिन्नता नहीं थी। बस प्रॉब्लम जिनमें किन प्रॉब्लम जो लोग आर्य थे और जो लोग आर्य नहीं थे, यही भिन्नता दिखाई देती है। उस सभ्यता के अंदर जो आर्य जो अनार्य हैं उन लोगों के बीच भिन्नता दिखाई देती है। अदरवाइज अगर हम वर्ण व्यवस्था जैसी चर्चा करें तो उस दौर में आप लोगों में आपस में कोई इस तरह का भेदभाव नहीं था, लेकिन जिनके पास पशु संख्या ज्यादा है वो थोड़ा अमीर वर्ग कहलाता होगा, या वो लोग जिन्होंने दूसरों पर आक्रमण करके चीजें छीनी होंगी और लेके यहाँ बांटे होंगे तब उन लोगों का भी थोड़ा अस्तित्व होता होगा। लेकिन जो भी लूट का सामान ये लोग लेके आते थे वो बांटने के आधार पर ऐसा पता चलता होगा कि सबसे पहले भाई पुरोहित को दिया जाए, फिर योद्धा को दिया जाए, फिर आम जन मानुष को दिया जाए। तो ये इनका एक तरीके से आ, सामाजिक संरचना की स्थिति थी। ऐसे ही लोग रहते थे क्योंकि उस दौर में तो भाई ये पशुधन की तलाश में ही आते थे, इनको पशुपालन खेती जानते नहीं थे उतनी आ, मात्रा में। जब हम आगे जाते हैं लेकिन वर्ण व्यवस्था की बात करें तो वर्ण व्यवस्था जो उत्तर वैदिक काल में हमें नजर आई थी कि चार वर्णों में समाज विभाजित कर दिया गया था कि क्षत्रिय, वैश्य, ब्राह्मण और शूद्र। तो ये वर्ण व्यवस्था हमें उत्तर वैदिक काल में नजर आती है, जबकि ऋग्वैदिक काल के में ऐसे कुछ प्रमाण विशेष नहीं मिलते हैं। जबकि ऋग्वेद में जरूर शूद्र शब्द का एक बार उल्लेख हुआ है। आगे जब हम बढ़ते हैं परिवार की बात करेंगे तो जैसे आ, हमने अभी बताया था सिंधु घाटी सभ्यता में मातृ सत्तात्मक होने के प्रमाण मिलते हैं, जबकि यहाँ पर पितृसत्तात्मक सत्ता थी। लेकिन पितृसत्तात्मक सत्ता होने के बाद इनको वंश वंश से कोई लेना देना नहीं था, किसी रिश्तेदारों से कोई लेना देना नहीं था, यानी कि इनका जो जुड़ने वाला पैटर्न है वो जो आज चलता है कि हमारे मामा चाचा, वैसा कुछ नहीं था। इसके बाद अगर हम इनके विवाह की बात करें तो सामान्यतः एक ही विवाह के प्रमाण मिलते हैं, लेकिन इसके साथ ही बहु विवाह के भी प्रमाण मिले हैं, अंतरजातीय विवाह के भी प्रमाण मिले हैं वैदिक युग में। इसके अलावा विधवा विवाह के भी प्रमाण भी मिले हैं, लेकिन सती प्रथा के कोई प्रमाण नहीं मिले हैं या दहेज प्रथा जैसी इस तरह की कुरीति के कोई प्रमाण नहीं मिले हैं। इसके बाद हम बात करेंगे इनका भोजन, तो ये शाकाहारी और मांसाहारी दोनों तरीके के भोजन खाते थे, दूध दही से बने हुए भोजन खाते थे। साथ में जिन जानवरों को बलि में चढ़ाया जाता था, मछली तो ये खाते ही थे, साथ में जिन जानवरों को बलि में चढ़ाया जाता था, चाहे वो गाय हो चाहे वो भैंस हो, उनको भी ये खाते थे।
आर्य लोग। इसके अलावा इनके वस्त्र जो मैंने बताया था, महिला और पुरुष दोनों को आभूषण पहनने का शौक था। वस्त्रों आर्य सभ्यता में नॉर्मली वही धोती लोग पहनते थे और ऊपर एक कपड़ा डालते थे बदन को ढकने के लिए। इसके बाद इनके निवास स्थल की बात करें तो बड़े साधारण से इनके निवास हुआ करते थे, घास फूस के बने निवास होते थे, कुछ विशेष निवास नहीं हुआ करते थे उस दौर में। तो ये जो हम इनकी चर्चा कर रहे हैं ये इनका सामाजिक जीवन है। उत्तर वैदिक काल की प्रमुख विशेषताएं थी संस्कार, आश्रम व्यवस्था, गोत्र और वर्ण व्यवस्था। जब हम संस्कारों की बात करते हैं तो संस्कारों से आशय ऐसी क्रियाओं से है जिनके द्वारा मनुष्य की बौद्धिक, मानसिक, आध्यात्मिक उन्नति को का अनुष्ठान किया जाता था। इनकी संख्या सामान्यतः सोलह मानी जाती थी। ये उस दौर की vaidik sanskriti की उत्तर वैदिक काल की प्रमुख विशेषता थी। इसके अलावा जैसे हम आश्रम व्यवस्था की बात करते हैं तो चार तरह के आश्रम इस व्यवस्था के तहत थे, जिसमें हमने आपको ब्रह्मचर्य आश्रम बताया था जो जीरो से पच्चीस वर्ष, उसके पास गृहस्थ आश्रम बताया था पच्चीस से पचास, वामप्रस्थ पचास से पचहत्तर, संन्यास आश्रम पचहत्तर से सौ। ये व्यवस्था भी उत्तर वैदिक काल की देन है। इसके बाद गोत्र, गोत्र को गोत्र का मतलब होता है गोठ, यानी कि गाय बांधने की जगह। तो असल मायने में उस दौर में गाय गाय को बहुत गाय को अघन्या कहते थे, यानी कि जिसको नहीं मारा जा सकता। तो गाय अगर एक घर में बंधी है मतलब वो सभी एक गोत्र के हैं। तो इस तरीके से गोत्र की परिकल्पना हुई और पहले ही गोत्र सिर्फ पुरोहितों के होते थे, आगे चलकर ये सभी वर्गों ने गोत्रों को अपनाया। इसके बाद अगर हम चर्चा करते हैं उत्तर वैदिक काल की, इन चार संस्कारों के बारे में जो हम बता रहे थे, सोलह संस्कारों को मैंने पिछले प्रीलिम्स के लेक्चर में मैंने फैक्ट आपको इसके सारे बताए हुए हैं। अभी हम फिलहाल इनकी मुख्य चर्चा कर रहे हैं जिससे हमें विश्लेषण करने का मौका मिल सके। आगे बढ़ते हैं। आर्थिक स्थिति की बात करें कि लोग क्या काम करते थे, क्या कमाते थे, कैसे खाते थे, तो सबसे पहले नाम आता है कृषि का। क्योंकि वैदिक लोग, यानी कि जब हम ऋग्वेद की बात करें तो वो लोग तो ज्यादा कृषि से ज्यादा परिचित थे नहीं, क्योंकि उनका मुख्य व्यवसाय तो पशुपालन था। लेकिन फिर भी प्राप्त साक्ष्यों से पता चलता था कि भाई नहरों के भी साक्ष्य मिले थे, वहां जुताई के भी साक्ष्य मिले थे, नलकूपों के साक्ष्य मिले थे, तो इससे पता चलता है उन्होंने भी कृषि की होगी। लेकिन उत्तर वैदिक काल तक आते आते ये जो व्यवस्था थी, जो पहले जनजाति व्यवस्था हुआ करती होगी, वो उन्नत कृषि व्यवस्था बन गई थी। उत्तर वैदिक काल से आते आते चूंकि लोहे का उपयोग भी बहुत तेज हो गया था और प्रमाण मिलते हैं कि एक हल में छह, आठ या चौबीस बैलों को जोता जाता था। इसका मतलब ये बड़ी उन्नत कृषि व्यवस्था रही होगी।
इसके अलावा जैसे हम बात करते हैं पशुपालन की, तो पशुपालन तो मुख्य आर्य सभ्यता का मुख्य सोर्स ही पशुपालन हुआ करता था, जैसा कि हमने पढ़ा ही था। इसके बाद हम चर्चा करते हैं इनके उद्योगों की। चूंकि ऋग्वैदिक काल में उद्योगों का मतलब असल में कृषि अधिशेष से होता है कि लोग जो खाते हैं उसके बाद बचाता कितने बचाते कितने हैं, बचाने के बाद वो चीजों को बना पाएंगे। तो चूंकि कृषि आधारित अधिशेष तो ऋग्वैदिक काल में उपलब्ध थे नहीं या कृषि उतनी मात्रा में थी नहीं, तो उत्तर वैदिक तो उस समय कोई बहुत प्रमुख धंधे नहीं थे, फिर भी लोग वहां पर बढ़ईगिरी का काम होता था, कुम्हार का काम होता था, वस्त्र निर्माण का काम होता था, रथ रथ निर्माण का काम होता था, आभूषण बनाए जाते थे, तांबे कांस्य के उपकरण के साक्ष्य मिलते हैं, इनकी चर्चा होती है। लेकिन जैसे ही हम उत्तर वैदिक काल में आते हैं जहां पर कृषि अधिशेष उपलब्ध था, कृषि अधिशेष उपलब्ध था, इसलिए शिल्प और व्यवसाय को भी बढ़ावा मिला। जैसे हमने शब्दों की चर्चा की थी कि वहां पे पढ़ी और वर्णिक दो शब्द प्रचलित थे जो लोग व्यापार करते थे उनके लिए, और प्रमुख व्यापार उस समय का वस्त्र और चमड़ा उद्योग हुआ करता था। इसके अलावा अगर हम बात करें, जब ये व्यवस्था धीरे धीरे फल फूल रही थी या फली फूली, आगे चल के ये एक विकसित अर्थव्यवस्था बनने वाली थी, कृषि आधारित। विकसित अर्थव्यवस्था का मतलब कृषि आधारित एक समृद्ध अर्थव्यवस्था बनने वाली थी, क्योंकि बड़े पैमाने पर आ, खेती होती थी और उत्पादन भी बहुत ज्यादा होता था। बड़े पैमाने पर लोगों को काम मिलना शुरू हुआ, और जो मैंने बताया था बड़े पैमाने पर श्रम करने के लिए मजदूरों की आवश्यकता हुई, तो और इसी दौर में जो श्रमिक वर्ग था उसका उदय हुआ, जिसको शूद्र वर्ग हम कहते हैं। इसी दौर में आगे चलकर इन प्रचलित उद्योगों के अलावा कई अन्य काम भी निकल के आए। जो हम उद्योग की बात कर रहे हैं या व्यापार वाणिज्य की बात कर रहे हैं, धीरे धीरे आगे चलकर कई और भी काम निकल के आए। इन प्रचलित कामों के अलावा लोगों, जैसे देखो सुनार लोहार तो थे ही, सुनार लोहार कुम्हार बढ़ई बुनकर ये पहले से प्रचलित थे, लेकिन नए लोगों में नए काम क्या शुरू हुए, लोगों ने बाल कटवाना शुरू कर दिया, नाई का काम नया शुरू हो गया, महावत हाथी को घुमाने वाले का काम शुरू हो गया, धोबी का अलग से काम शुरू हो गया, टोपी बनाने वाले हो गए, गायक नर्तक इनके सबके अलग काम हो गए, चिकित्सक आ गए, ज्योतिष आ गए, तो लोगों को काम मिला। कृषि अधिशेष से ही ये संभव था। तो जब हम इनकी अर्थव्यवस्था की बात करते हैं तो ऋग्वैदिक काल की अर्थव्यवस्था तो कुछ विशेष चर्चा योग्य नहीं है, लेकिन जैसे ही हम उत्तर वैदिक काल तक आते हैं तो हमें उन्नत कृषि के साक्ष्य मिलते हैं। हमें समझ में आता है कि वहां पर उत्पादकता से ज्यादा पैदावार रही होगी। उस काल में व्यापार शुरू करने के लिए पैसा उधार भी लिया जाता था और ऐसा उधार देने वाले पैसा को महाजन कहते थे। तो इस प्रकार हम देखते हैं वैदिक सभ्यता एक तरीके से आगे आने वाले महाजनपदों के लिए एक नगर का एक बेस था और इस समय हिंदुस्तान का बहुत बड़ा आधार जिस जिस सभ्यता के थ्रू आज हम जी रहे हैं या जिस सभ्यता को हम बहुत कुछ उसका फॉलो कर रहे हैं वो ऋग्वैदिक सभ्यता थी। तो इसके ऊपर हमारा ये लेक्चर आज का कंप्लीट हुआ है। हम नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको मिलते हैं। आप कोशिश करें इसको सुने एक दो बार ताकि चीज़ें स्टोरी की तरह याद हो जाएं। Thank you so much.